सबसे पहले आज की क्लास में हम लोग जीके और Current Affairs के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे और लास्ट में हम लोग आज के जो आपके महत्वपूर्ण Current Affairs हैं यानी कि 5 अगस्त के Current Affairs उनको देखेंगे। ठीक है, भारत के 10 शहरों में स्ट्रीट व्यू मैप किस कंपनी के द्वारा प्रारंभ किया गया? तो अभी हाल ही में स्ट्रीट व्यू मैप जो है प्रारंभ किया गया गूगल मैप के द्वारा, ठीक है ना। और ये कितने शहरों में स्टार्ट किया गया? तो भारत के 10 शहरों में स्टार्ट किया गया। और किस कंपनी की सहायता से? तो महिंद्रा, ठीक है, और आपका जेनेसिस कंपनी है, जेनेसिस कंपनी, इसकी सहायता से इसको प्रारंभ किया गया भारत में। अगला हमारा है, इसरो की वाणिज्यिक शाखा एनएसआईएल के द्वारा संचार उपग्रह जी सैट ट्वेंटी फोर किसे लीज पर दिया गया है? तो अभी आपको बताया गया था कि जी सैट ट्वेंटी फोर को जो है किसने प्रक्षेपित किया था? इसरो की वाणिज्यिक शाखा एनएसआईएल के द्वारा प्रक्षेपित किया गया था। और इसे किसे लीज पर दिया गया है? तो इसे लीज पर दिया गया है टाटा प्ले को। अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि जी सैट ट्वेंटी फोर को किस जो है रॉकेट से लॉन्च किया गया था, तो ये आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, अगस्त 2022 में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में किसने शपथ ग्रहण की है? तो केंद्रीय सतर्कता आयुक्त जो बने हैं वो आपके बने हैं सुरेश एन पटेल, ठीक है। सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर जो है कौन बने हैं? सुरेश एन पटेल। आर्थिक रूप से कमजोर छात्रों के लिए 10% का आरक्षण किस संविधान संशोधन के द्वारा लागू किया गया था? तो जो आपका ईडब्ल्यूएस है, ठीक है ना, तो इसके लिए 10% का आरक्षण का प्रावधान किया गया है संविधान के 103वां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा, ठीक है, 103वां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा। आर्द्र भूमि के संरक्षण के लिए रामसर सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया था? तो ये किया गया था ईरान, ठीक है, ईरान देश में, ईरान के रामसर शहर में, ठीक। और कब किया गया था? तो 1971, 2 फरवरी 1971 को, ठीक है। तो विश्व आर्द्र भूमि दिवस जो है इसीलिए 2 फरवरी को मनाई जाती है। और इसके अलावा जो है अगला क्वेश्चन देखेंगे, संवेदनशील रामसर साइट्स को किसमें शामिल किया जाता है? तो जो आपकी संवेदनशील रामसर साइट्स हैं यानी कि जिनका क्षरण हो रहा है, ठीक है, जिनका डिग्रेडेशन हो रहा है, उनको किसमें शामिल किया जाता है? तो उनको मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में शामिल किया जाता है, ठीक है। और भारत की कितनी रामसर साइट्स ऐसी हैं जो मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में सम्मिलित हैं? तो भारत की ऐसी दो आपकी संवेदनशील रामसर साइट्स हैं, जो कि है पहला आपका केवलादेव राजस्थान और दूसरा है आपका लोकटक झील। कहाँ पे है ये? लोकटक आपके मणिपुर में है, ठीक है ना। तो इन दोनों को जो है मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में शामिल किया गया है संवेदनशील रामसर साइट्स के लिए। ओके, अगला क्वेश्चन है, federation of international cricketers association की पहली महिला अध्यक्ष कौन चुनी गई हैं? तो ये आपकी federation of international cricketers association है, ठीक है, इसकी पहली महिला अध्यक्ष चुनी गई हैं लीसा स्टालेकर, जो कि ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेट टीम का हिस्सा थी। ओके, संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि कौन नियुक्त की गई हैं? तो संयुक्त राष्ट्र में भारत की स्थायी प्रतिनिधि जिसे नियुक्त किया गया है उनका नाम है रुचिरा कंबोज। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर याद रखना। भारतीय प्रेस परिषद यानी कि PTI press trust of India की नई प्रमुख किसे बनाया गया है? तो press press trust of India की जो नई प्रमुख बनी है वो है आपकी रंजना प्रकाश देसाई। अगर मैं आपसे पूछ लूं कि उत्तराखंड राज्य के लिए, ठीक है, समान नागरिक संहिता लागू करने के लिए जो आपका समिति बनाई गई है उसकी अध्यक्ष कौन है, तो वो भी आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सिंग एसोसिएशन की एथलीट समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो एथलीट समिति का जो अध्यक्ष चुना गया है वो चुना गया है लवलीना बोरगोहेन को। इसके अलावा जो आपके शिव थापा थे, ठीक है, शिव थापा को इसका एक सदस्य चुना गया है, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सिंग एसोसिएशन की एथलीट समिति का अध्यक्ष आपकी कौन है? लवलीना बोरकेहन बोरगोहेन, और जो सदस्य चुने गए हैं वो हैं आपके Shiv Thapa. Okay, welcome to exam Sahpathi. आप लोग देख रहे हैं DailyCurrentaffairs और GK रिवीजन की क्लास को। इस ये हम लोग यहाँ पे डेली करते हैं, ठीक है ना, और ये सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होगी क्योंकि Current Affairs और GK हर, आपके हर एक एग्जाम में पूछ ली जाती है। अगर आप यहाँ पे पहली बार आए हैं तो यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा Telegram, Instagram और Facebook पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। ओके, तो आइए कंटिन्यू करते हैं अपना रिवीजन। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहाँ पर राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय और ये जो है बिल्डिंग का क्या नाम रखा गया है, तो इस बिल्डिंग का नाम रखा गया है धरोहर, ठीक है। तो ये आपके राष्ट्रीय सीमा शुल्क और, और आपका जीएसटी संग्रहालय की बिल्डिंग है जिसका नाम धरोहर रखा गया। इसका उद्घाटन कहाँ पे किया गया, तो इसका उद्घाटन किया गया आपके पणजी गोवा में, ठीक है। तो राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय कहाँ पे, पणजी गोवा में इसका उद्घाटन किया गया, ठीक है। जानवरों के लिए विकसित किए गए देश के पहले कोविड रोधी टीके का क्या नाम है? तो यह जानवरों के लिए विकसित किया गया है और देश का पहला कोविड रोधी टीका है आपका एनोकोवैक्स। नेक्स्ट हमारा है, हाल ही में किसे मनरेगा लोकपाल नियुक्त किया गया है? तो मनरेगा लोकपाल जो नियुक्त किए गए हैं उनका नाम है एन जे ओझा। ओके, दिल्ली का नया पुलिस आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो आपका पुलिस कमिश्नर बनाया गया है दिल्ली का, तो ये बनाया गया किसे? संजय अरोड़ा को हाल ही में इनकी नियुक्ति की गई है। सस्ती और सुरक्षित ऑनलाइन सरकारी ई टैक्सी सेवा, तो ये आपकी सरकारी ई टैक्सी सेवा है, ठीक है ना। ये शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो केरल राज्य ने शुरू की है ऑनलाइन सरकारी ई टैक्सी सेवा और जिसका नाम क्या है? केरल साबरी ई टैक्सी। ओके, अगला हमारा है पत्र सूचना कार्यालय यानी कि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के प्रधान महानिदेशक का पदभार किसने ग्रहण किया है? तो प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के जो आपके प्रधान महानिदेशक बने हैं वो बने हैं आपके सत्येंद्र प्रकाश।
जुलाई 2022 में भारत में, भारत ने अंतर्राष्ट्रीय महत्व के किन पाँच नए आर्द्रभूमि स्थल नामित किए हैं? तो याद रखना कि ये आपके पाँच जो है नए आर्द्रभूमि स्थल जुलाई में आए थे। अभी हाल ही में दस और जो है जुड़े हैं, तो कुल जो है चौंसठ हो गए हैं। तो मैं यहाँ पे जुलाई वाले कवर कर रहा हूँ और ये जो दस जुड़े हैं इसको लास्ट में भी आपको बताऊँगा। ओके, तो पाँच कौन कौन से थे? तो आपका साख्य सागर कहाँ पे था? मध्य प्रदेश में। पाला आर्द्र भूमि कहाँ पे थी? तो ये आपका मिजोरम में था। पिचावरम मैंग्रोव कहाँ पे, कहाँ के थे? तो ये आपके तमिलनाडु के थे, जिन्हें आर्द्रभूमि स्थल घोषित किया गया। पल्ली करनई मार्स ये कहाँ पे, ये कहाँ के थे? तो ये आपके तमिलनाडु के थे। इसके अलावा आपका करीकली पक्षी अभ्यारण्य जो है ये कहाँ का था? तो ये भी आपका तमिलनाडु का है, ठीक है। तो ये पाँच जो है आपके जुलाई में जो है रामसर स्थल घोषित किए गए थे। अभी अगस्त में जो है आपके दस और रामसर स्थल घोषित किए गए हैं, जिनको आपको नीचे अभी बताया जाएगा, ठीक है। तो इनके आप स्टेट्स याद रखना, क्योंकि जो है अभी हाल ही में ये बनाए गए हैं, तो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगस्त 2022 में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सात नए जिले बनाए, बनाने की घोषणा की है? तो सात नए जिले बनाए जाएँगे पश्चिम बंगाल में। पहले ये संख्या कितनी थी? तेईस थी, अब हो जाएगी कुल तीस जिले हो जाएँगे। कहाँ पे? पश्चिम बंगाल में। हाल ही में जारी कोटक प्राइवेट बैंकिंग हुरून सूची के अनुसार 2021 में भारत की सबसे धनवान महिला कौन है? तो भारत की सबसे धनवान महिला हुरून सूची के अनुसार, कोटक प्राइवेट बैंकिंग के हुरून सूची के अनुसार हैं आपकी रोशनी नदार, ठीक है। दूसरे नंबर पे कौन है? तो दूसरे नंबर पे आपकी फाल्गुनी नायर हैं और तीसरे पे आपके किरण मजमूदार हैं। तो रोशनी नदार ये किसकी जो है आपकी सीईओ है? तो ये आपके एचसीएल जो कंपनी है, ठीक है ना, इसकी अध्यक्ष हैं आपकी कौन? तो रोशनी नदार। नेक्स्ट हमारा है जुलाई 2022 में किस भारतीय नागरिक को विश्व बैंक के मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में नियुक्त किया गया है? तो चीफ इकोनॉमिस्ट विश्व बैंक यानी कि वर्ल्ड बैंक में कौन बने हैं? तो वो बने हैं इंदरमीत गिल, ठीक है। तो इंदरमीत गिल को जो है ये आपके भारत, भारत के नागरिक हैं, ये भी याद रखना है, इंदरमीत गिल, इन्हें विश्व बैंक में मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में नियुक्त किया गया। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति किस पद्धति के द्वारा किया जाता है? तो जो आपके सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश नियुक्त होते हैं, इनकी जो नियुक्ति होती है ये कॉलेजियम पद्धति के द्वारा होती है, ठीक है ना। तो कॉलेजियम पद्धति बनाई गई है, इसके द्वारा जो है नियुक्ति होती है किसकी? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की। किस संविधान संशोधन को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा असंवैधानिक करार दिया गया? तो एक ही एकमात्र जो है आपका संविधान संशोधन, जो कि निन्यानवेवां संविधान संशोधन था 2014 का, इसे सुप्रीम कोर्ट ने असंवैधानिक करार दिया, ठीक है ना। और इसमें किसका प्रावधान था? इसमें प्रावधान था आपका एनजेएसी ठीक है, यानी कि न्यायिक नियुक्ति आयोग का था, ठीक है। न्यायिक नियुक्ति, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग का जो है इसमें प्रावधान किया गया था, जिसे जो है सुप्रीम कोर्ट ने असंवैधानिक करार दिया था। मौलिक अधिकारों के उल्लंघन होने पर अनुच्छेद 32 के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट कितने प्रकार की रिट जारी करता है? तो पहले, पहली बात तो आपको याद रखना है कि मौलिक अधिकारों के उल्लंघन होने पर जो है ये जारी की जाती हैं, और किस अनुच्छेद के तहत? तो अनुच्छेद 32 के तहत। अनुच्छेद 32 को जो है संवैधानिक उपचारों का अधिकार है ये, ठीक है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार इसको कहा जाता है। और इसको जो है संविधान की आत्मा किसने कहा था, यानी कि अनुच्छेद 32 को संविधान की आत्मा किसने कहा था? जवाहरलाल नेहरू ने कहा था या फिर जो है अंबेडकर ने कहा था? ये आपको कमेंट करके बताना है। तो पांच जो आपके रिट जारी होते हैं कौन-कौन से हैं? एक तो आपका बंदी प्रत्यक्षीकरण, अधिकार परीक्षा, परमादेश, उत्प्रेषण और प्रतिषेध, ये पांच प्रकार के रिट जारी करते हैं अनुच्छेद 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट। नेक्स्ट हमारा है सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है, यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है, ये आपके अनुच्छेद एक सौ उनतीस में है। ये आपसे डायरेक्ट जो है पूछ लिया जाता है, इसका अनुच्छेद आपको 129 याद रखना है, अभिलेख न्यायालय से संबंधित। ओके, किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत का राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांग सकता है? तो कौन सा ऐसा अनुच्छेद है जिसके तहत जो आपका भारत का राष्ट्रपति है वो सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांग सकता है? तो वो आपका अनुच्छेद 143 है, ठीक है। लेकिन आपका जो सुप्रीम कोर्ट है वो इसके लिए स्वतंत्र है कि वो जो है राष्ट्रपति को परामर्श दे या फिर ना दे, ठीक है। विशेष आहरण अधिकार यानी कि स्पेशल ड्राइंग राइट्स का संबंध किस संस्था से है? तो एसडीआर का full form special drawing rights, ठीक, तो विशेष आहरण अधिकार हिंदी में कहते हैं। इसका संबंध आपके अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ जो संस्था है इससे है। एसडीआर को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो स्पेशल ड्राइंग राइट्स को जो है पेपर गोल्ड के नाम से जाना जाता है, ठीक है। एसडीआर में कौन-कौन सी मुद्राएं शामिल हैं? तो एसडीआर यानी कि विशेष आहरण अधिकार में आपकी जो है पांच मुद्राएं शामिल हैं। एक तो डॉलर है, फिर पाउंड है, येन है, यूरो है और युआन है, ठीक है। डॉलर अमेरिका का, पाउंड आपका ब्रिटेन का, येन आपका कहाँ का, जापान का, यूरो कहाँ का है? तो यूरो आपका यूरोपियन कंट्रीज का है, और आपका युआन कहाँ का है? तो ये आपके चाइना का है और यही आपका नवीनतम है, ये भी आपको याद रखना है। विश्व व्यापार संगठन की पूर्ववर्ती संस्था कौन सी थी? तो विश्व व्यापार संगठन वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की बात हो रही है, डब्ल्यूटीओ, ठीक है। तो वर्ल्ड टी डब्ल्यूटीओ की जो पूर्ववर्ती संस्था थी उसका नाम क्या था? जीएटीटी। और गैट का फुल फॉर्म क्या था? ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। गैट का फुल फॉर्म होता है general agreement on tariffs and trade, ठीक है ना। तो general agreement on tariffs and trade ये पहले संस्था थी। उसके बाद जो है इसी से जो है विश्व व्यापार संगठन का जो है आगे जो है स्थापना की गई। तो डब्ल्यूटीओ के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। डब्ल्यूटीओ की स्थापना हुई कब थी? तो डब्ल्यूटीओ की स्थापना हुई थी वन, एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में, ठीक है, 1995 में हुई थी, ये इंपॉर्टेंट है। मुख्यालय कहाँ पे है? तो मुख्यालय आपका है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। वर्तमान में प्रमुख कौन है? तो वर्तमान में प्रमुख हैं नागोजी ओंकाजा एविएला। किस देश से संबंधित है? तीन चार एग्जाम्स में ये पूछा जा चुका है, आपको कमेंट करके बताना है कि नागोजी ओंकाजा एविएला किस देश से संबंधित है। सदस्य देश इसके कितने हैं? तो सदस्य देश हैं आपके 164, 164 आपके सदस्य देश हैं डब्ल्यूटीओ में। और नवीनतम सदस्य देश कौन सा है? तो नवीनतम सदस्य देश जो है एक सौ आपका अफगानिस्तान है। ओके, तो आइए अब देखते हैं 5 अगस्त 2022 के महत्वपूर्ण Current Affairs को। किस राज्य सरकार ने आर्थिक रूप से कमजोर छात्रों को निजी विद्यालयों में मुफ्त शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए चिराग योजना शुरू की है? तो इसका उद्देश्य आपको जरूर याद रखना है कि जो आपका चिराग योजना है ये हरियाणा सरकार ने स्टार्ट की है और इसका उद्देश्य क्या है कि जो आपके ईडब्ल्यूएस के छात्र हैं, यानी कि जो आर्थिक रूप से पिछड़े छात्र हैं, इनके, इनको जो है प्राइवेट स्कूलों में जो है मुफ्त शिक्षा उपलब्ध कराना इसका उद्देश्य है, ठीक है, चिराग योजना का। अगला हमारा है, हाल ही में जारी वर्ष 2022 के लिए फार्चून ग्लोबल 500 की सूची में कौन सी कंपनी शीर्ष पर है? तो फार्चून ग्लोबल 500 की सूची में आपका जो कंपनी शीर्ष पे है वो है आपका वालमार्ट। ओके, वालमार्ट इसमें पहले नंबर पे है। लेकिन अगर अब आपसे भारतीय कंपनियों में पहले स्थान पे पूछ लिया जाएगा तो भारतीय कंपनियों में जो पहले स्थान पे है वो है आपका एलआईसी, ठीक है। आरआईएल आपका दूसरे नंबर पे है, यानी कि रिलायंस, और इसका रैंक पूरे वर्ल्ड में क्या है? तो 104 पूरे वर्ल्ड में रैंक है, जबकि एलआईसी की वैश्विक रैंक क्या है? अट्ठानवे, ठीक है। और भारतीय कंपनियों में पहले स्थान पे आपका एलआईसी है और पूरे विश्व में पहले स्थान पे कौन है? तो वो है आपका वालमार्ट। किस देश की कंपनी है? यूएसए, यानी कि अमेरिका की कंपनी है। चर्चा में रहा सर्व महिला स्वतंत्र समुद्री टोही और निगरानी मिशन की कप्तान कौन है? तो सर्व महिला स्वतंत्र समुद्री टोही और निगरानी मिशन की कप्तान जो हैं, इनका नाम क्या है? इनका नाम है आंचल शर्मा, ठीक है, आंचल शर्मा इनका नाम है। और ये आपकी सर्व महिला स्वतंत्र समुद्री टोही और निगरानी मिशन की कप्तान थी। सुप्रीम कोर्ट के कॉलोजियम में भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के लिए किसके नाम की सिफारिश की है? तो यहाँ पे मैं नहीं होगा, यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट की अभी आपको बताया गया कि इसके जो आपके न्यायाधीश होते हैं इनकी नियुक्ति जो है कॉलेजियम व्यवस्था से की जाती है। तो कॉलेजियम ने जो है अभी उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के लिए किसके नाम की सिफारिश की? तो ये की है जस्टिस यू यू ललित के नाम की सिफारिश। यानी कि अगले जो आपके चीफ जस्टिस बनेंगे वो कौन बनेंगे? वो बनेंगे आपके यू यू ललित। ओके, भिक्षावृत्ति में लगे हुए बच्चों को शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए एक अगस्त से तीस सितंबर, तो लगभग दो महीने के लिए आपका आ, किस राज्य में ऑपरेशन मुक्ति चलाया जा रहा है? तो ऑपरेशन मुक्ति अभियान जो है ये चलाया जा रहा है उत्तराखंड राज्य में और इसका उद्देश्य भी इम्पोर्टेंट है कि जो बच्चे भिक्षा मांगते हैं, ठीक है ना, जो बच्चे सड़कों पे भिक्षा मांगते हैं उनको जो है शिक्षा उपलब्ध कराना, यानी कि उनकी भिक्षा छुड़ा के उनको शिक्षा उपलब्ध कराना इसका उद्देश्य है ऑपरेशन मुक्ति का। हाल ही में यूनेस्को ने किस राज्य के Langat Singh college of college खगोलीय वेधशाला को दुनिया की महत्वपूर्ण लुप्त प्राय विरासत वेधशालाओं की सूची में जोड़ा है? तो दुनिया की महत्वपूर्ण लुप्त प्राय विरासत वेधशालाओं की सूची में यूनेस्को ने जोड़ा है लंगत सिंह कॉलेज खगोलीय वेधशाला को, और ये कहाँ पे स्थित है? तो ये स्थित है मुजफ्फरपुर, बिहार। तो कॉलेज का नाम भी इंपॉर्टेंट है और कहाँ पे स्थित है ये भी इंपॉर्टेंट है। यूनेस्को की लुप्त प्राय विरासत वेधशालाओं की सूची में जोड़ा गया लंगत सिंह कॉलेज खगोलीय वेधशाला मुजफ्फरपुर, बिहार का। ओके, प्रधानमंत्री कार्यालय के निदेशक के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो का, प्रधानमंत्री कार्यालय यानी कि पीएमओ, प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस में जो है निदेशक के पद पे कौन आई हैं? तो ये आई हैं आईएफएस श्वेता सिंह। ठीक है, तो आईएफएस श्वेता सिंह को पीएमओ का निदेशक बनाया गया। अब देखिए आपका रामसर साइट वाला क्वेश्चन, हाल ही में भारत के 10 आर्द्र भूमि स्थल रामसर सूची में शामिल हुए हैं। ठीक है, अब भारत में कुल कितने रामसर स्थल हो गए हैं? तो अभी आपको ऊपर जो है बताया गया था कि आपके पाँच जो है बनाए गए थे कब, तो जुलाई माह में आपके पाँच बनाए गए थे और अभी जो है अगस्त में जो है आपके दस और बनाए गए हैं। तो जुलाई में पाँच बनाए गए थे, पाँच आपने देखा था ऊपर, तो दस अभी और बनाए गए हैं, तो अब कुल हो गए हैं चौंसठ। ठीक है ना, तो वर्तमान में जो है रामसर साइट भारत में कितने हैं? तो ये हैं आपके सिक्सटी फोर। तो आप याद रखना कि छः जो है अभी जो आपके दस जुड़े गए हैं, इसमें छः तमिलनाडु से हैं और एक एक आपके उड़ीसा से, एक आपका मध्य प्रदेश से एक और कर्नाटक से एक और गोवा से एक है। तो कौन कौन सा है यहाँ पे जो है आपको दिखा दे रहे हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, एक दो बार आप इसको देख लीजिएगा कि कौन सा किस राज्य में है। ठीक है, आपको याद हो जाएगा, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। कोंथनकुलम पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु, मन्नार की खाड़ी समुद्री जीवमंडल रिजर्व कहाँ पे है? तमिलनाडु में है। वेम्बन्नूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स कहाँ पे है? तो ये भी आपके तमिलनाडु में है। वेलोड पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में है। वेदाथंगल पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पे है? तमिलनाडु में ये भी है। उदयम उदयमर्थनपुरम पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पे है? तो ये भी आपके तमिलनाडु में है। सिरपुर कहाँ पे है? तो सिरपुर आर्द्रभूमि आपके मध्य प्रदेश में। रंगनाथिट्टू पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पे है? तो ये आपके कर्नाटका में है। सतकोसिया गार्ज कहाँ पे है? तो ओडिशा में। इसके अलावा नंदा झील आप याद रखेंगे कहाँ पे? गोवा में। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, ये आपके दस नए जुड़े हैं वो हैं। ओके, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको क्लास अच्छी लगी होगी, तो आप अपने दोस्तों तक इसको शेयर करेंगे। वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।